मंडियों में नई मूंग की आवक का श्री गणेश हो चुका है। जी हाँ, इंदौर में शुक्रवार को नई वर्षा की मूंग की आवक का श्री गणेश हुआ। नया मूंग मुहूर्त में छह हजार सात सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल पर बिकता दिखाई दिया है। उत्पादक मंडियों में भी नई मूंग की आवक धीरे धीरे बढ़ रही है। मौसम अनुकूल रहा तो अगले महीने मूंग की अच्छी आवक देखने को मिल सकती है। मूंग दाल में फिलहाल उपभोक्ता ग्राहकी सामान्य की तुलना में काफी कमजोर है, इसीलिए आगामी दिनों में इसकी कीमतों में गिरावट आने का अनुमान है। इंदौर में पुरानी मूंग घटकर चौसठ सौ से छियासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल रह गई है, जबकि नई मूंग सतासठ सौ के पार जा पहुंची है। खरीफ सीजन की दलहन की आवक अगले महीने बढ़ेगी। इसके तहत केंद्रीय एजेंसियों को उड़द और तुअर के साथ ही आगामी रबी सीजन में मसूर की न्यूनतम समर्थन मूल्य पर ज्यादा खरीद करनी होगी। केंद्र सरकार के चना वितरण फैसले से राज्य और केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं जैसे पीडीएस, मिड डे मील योजनाओं आदि में चना दाल का उपयोग करने में सक्षम होंगे। चालू सीजन में देश में चने का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है और चने की कीमतें उत्पादक मंडियों में पहले ही न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे हैं और केंद्र सरकार के इस फैसले से उम्मीद की जा रही है कि कीमतें और नीचे आ जाएंगी, यानी गिरावट आगे बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। Bureau report, market times TV.